प्रिय मित्रों एवं श्रोतागण, मेरी हार्दिक शुभकामना, आप लोग सुखी रहें, स्वस्थ रहें, संपन्न रहें, मेरी ईश्वर से ही प्रार्थना। मैं ज्योतिषाचार्य पंडित NARENDRA NATH PANDEY मध्य प्रदेश ग्वालियर से बोल रहा हूँ। जिस प्यार स्नेह के साथ आप लोग कार्य, मेरे कार्यक्रम को देख रहे हैं, अपना विचार दे रहे हैं, फरमाइश कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, इसके लिए आपको का मैं आभारी हूँ, आपको धन्यवाद देता हूँ। आज एक बहुत अच्छा प्रोग्राम प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। बुध ग्रह कुंडली के किन किन राशियों में भाग्य, भाग्य उदय करता है एवं विद्वान बनाता है। जिसके मेष राशि में बुध बैठा हुआ है, ऐसे लोग विद्वान होते हैं, इनका भाग्य उदय होता है और स्वयं निर्माण करता होते हैं। जिसके कर्क राशि में बुध बैठा है, ये राजा के समान जीवन जीते हैं, इनके भाग्य बचपन से ही उदय हो जाते हैं, कर्मठ होते हैं, कुशल खिलाड़ी होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं। जिसके कुंडली में सिंह राशि में बुध बैठा हुआ है, ये पूर्ण विद्वान होते हैं, अच्छी शिक्षा पाते हैं, व्यवसायिक शिक्षा पाते हैं। ऐसे लोग I S, I P S बनते हैं, ऐसे लोग इंजीनियर बनते हैं, न्यायाधीश बनते हैं। जिसके कुंडली में कन्या राशि में बुध बैठा हो, ऐसे लोग बचपन से ही तीव्र बुद्धि के होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, शत्रु विहीन होते हैं, शत्रु को भी मित्र बना लेते हैं, कभी इनका चरित्र खराब नहीं होता है, कभी जेल नहीं जाते हैं, कभी किसी पर आश्रित नहीं रहते हैं। जिसके कुं-, जिसके कुंडली में धनु राशि का बुध हो, ऐसे लोग व्यक्ति को पहचानने की क्षमता रखते हैं, तीव्र बुद्धि के होते हैं, विचारवान होते हैं, भाग्यवान होते हैं, देश विदेश में नाम फैलाते हैं, इनके भाग्य का बचपन से ही उदय होता है। ऐसे लोग व्यक्ति को पहचानने की क्षमता भी रखते हैं। जिसके कुंडली में मकर राशि में बुध हो, ऐसे लोग उद्योगपति होते हैं, ऐसे लोग रंग से राजा बनते हैं, जीरो से हीरो बनते हैं। इनके पास जो भी धन दौलत इज्जत प्रतिष्ठा रहता है, स्वयं का बनाया हुआ रहता है। जिसके कुंडली में कुंभ राशि में बुध बैठा हुआ है, ऐसे लोग व्यक्ति को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं, इनके भाग्य बचपन से ही उदय हो जाते हैं। ऐसे लोग अपने कम परिश्रम में अच्छा धन कमाते हैं, अच्छा यश कीर्ति प्राप्त करते हैं।
ये छोटा सा प्रोग्राम आपके सामने मैंने प्रस्तुत किया, इसको सुनिए। इससे संबंधित कोई प्रश्न हो तो मेरे प्रत्येक प्रोग्राम में मेरा फ़ोन नंबर दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ, आप संपर्क कर सकते हैं। कोई मित्रगण अपने कुंडली का मुझसे विश्लेषण कराना चाहता है तो मेरे फ़ोन पर संपर्क करिए, मेरे नियम का पालन करेंगे तो मैं विवेचन कर दूंगा। आप लोग के सहयोग के लिए मैं फ़ोन नंबर बोल रहा हूँ। मेरा phone number 9425308111 है। इतना कहते प्रोग्राम को समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार।